आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CorelDRAW के cdr file और cmx file के बारे में। जी हाँ दोस्तों, और इससे फ़र्क क्या पड़ता है वो भी देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसका साइज़ दिखा देता हूं, जो कि आपने थंबनेल पर पहले से ही देख रखा है। आप देखेंगे यहाँ पे टेस्ट के नाम से हमने cdr file बनाई है। जब मैं इस पे माउस को ले गया तो यहाँ पे ऊपर लिखा है टाइप cdr file और इसका जो साइज़ है चार दशमलव पचपन एम बी। ठीक उसके नीचे ही टेस्ट टू है जिसका type cmx file है, यानी ये cmx है और इसका साइज़ आप देख सकते हैं पच्चीस दशमलव एक एम बी। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा का फ़र्क है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है, और जब इतना ज़्यादा साइज है cmx का तो फिर हमें cmx बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। सेम चीज़ है जो test cdr file में है वही test two C M X file में भी है। मैं आपको फाइल ओपन करके एक बार दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे यही फाइल है। जब हम इसको cdr में सेव करते हैं तो चार एम बी का होता है और जब इसको हम cmx में सेव करते हैं तो ये पच्चीस एम बी का हो जाता है। अक्सर लोग cmx इसीलिए बनाते हैं और cmx को बनाया भी इसीलिए जाता है ताकि किसी के पास लो वर्जन का CorelDRAW हो तो उसमें ये फाइल ओपन हो सके। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास CorelDRAW दो हज़ार बीस है और मैं चाहता हूं कि जिसको ये मैं सेंड करूं उसके पास CorelDRAW दो हज़ार बारह है तो वहां पे ये ओपन हो जाए, इसलिए हम इसको cmx में सेव एज करते हैं। तो cmx में सेव एज करने से ये ओपन तो हो जाएगा, लेकिन आपने देखा कि इसका जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हो जा रहा है, जिसको हमें सेंड करने में भी काफ़ी दिक्कत होती है और फाइल साइज़ इतना बड़ा अच्छा भी नहीं लगता। तो दूसरा ऑप्शन भी हमारे पास होता है कि अगर आपके पास CorelDRAW दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस जो भी है लेटेस्ट वर्जन का, तो आप फाइल सेव एज करें और उसको खुद जिस वर्जन में भेजना हो वहाँ पे सेट कर दें। जैसे कि इसको हम सेव एज करते हैं कंट्रोल शिफ्ट एस से। आप फाइल मेनू में जा कर के भी सेव एज कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी नाम दे दीजिए और यहाँ पे आप देखेंगे खुद यहाँ पे लिखा है वर्जन। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जिसमें भी देना है, अगर बारह में देना है तो बारह पे क्लिक कर दीजिए और ग्यारह में देना है तो ग्यारह पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद सेव कर दीजिए, ये बिल्कुल आसानी से सेव हो जाएगा। हाँ, इसमें थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। कभी कभी ये होता है कि जब सामने वाला फिर इसको ओपन करेगा तो वहाँ पे इग्नोर करके लिख के आता है, तो बहुत सारे लोग उसको काट देते हैं, जिसका वीडियो मैंने बहुत सारा बनाया है। जब आप इग्नोर पे क्लिक करेंगे तो फाइल ओपन हो जाती है। और दूसरा तरीका एक और है, cmx बनाने से भी बेहतर है और सेव एज करने से भी बेहतर है, आप जिसको भी ये फाइल दे रहे हैं font वगैरह के साथ में देना चाहें ताकि font को लॉक ना करना पड़े, तो कलेक्ट फॉर आउटपुट कर लीजिए।
नीचे वाले सारे वर्जन में जब फाइल पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे होता है कलेक्ट फॉर आउटपुट, लेकिन ये दो हज़ार बीस में नहीं शो करता है। तो इसका वीडियो मैंने बना दिया है कि किस तरीके से आप इसको सेट कर सकते हैं, आप खुद अपना शॉर्टकट इसको बना सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो देख लीजिएगा, इसमें भी थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। हम टूल्स में आ जाते हैं और यहाँ पे हम ऑप्शन पर आएंगे, उसके बाद कस्टमाइजेशन इस पर क्लिक करेंगे और फिर हम कमांड्स पे क्लिक कर देंगे क्योंकि शॉर्टकट को कमांड्स ही बोला जाता है। और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे कलेक्ट फॉर आउटपुट। आप देखेंगे यहाँ पे हमने कलेक्ट फॉर आउटपुट सर्च किया और ये आ गया। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बगल में यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्टकट की, इस पर क्लिक करके आप इसका शॉर्टकट खुद से बना सकते हैं या जो यहाँ पे लिखा होगा उसको यूज़ करके भी आप इसको कर सकते हैं। जैसा कि इसका शॉर्टकट मैंने बनाया है control alt shift C, control alt shift C. तो आप देखेंगे जैसे ही हमने प्रेस किया कंट्रोल अल्ट शिफ्ट सी, ये बॉक्स ओपन हो गया कलेक्ट फॉर आउटपुट। उसके बाद हमको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से भी आप वर्जन चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए इंक्लूड cdr लिखा हुआ है, सेव एज वर्जन, तो इसको भी आप बारह कर दीजिए। और ऊपर इंक्लूड पी डी एफ भी लिखा है, तो अगर आप चाहें पी डी एफ देना तो दे सकते हैं। पी डी एफ पे क्लिक करेंगे तो इसकी भी साइज थोड़ी सी हैवी होगी क्योंकि वही चीज़ पी डी एफ में भी बनेगा। हम सिर्फ cdr देंगे बारह पर और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो font यूज़ किया गया है वो ऑटोमेटिक ये ले लेगा, एरियल और एरियल बोल्ड font. फिर उसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, फिर नेक्स्ट पर कर देंगे और अगर हमको जिप बनाना है तो इस पर हम टिक कर देंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है place and compress zipped folder. File भेजने के लिए जिप बनाना काफ़ी बेहतरीन होता है ताकि एक जिप में जो भी चीज़ें हैं सारी आ जाएँ। तो आप इस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर दीजिए और ऊपर आप देख लीजिए कहाँ पे ये सेव हो रहा है, फाइल आपकी सेव हो जाएगी। तो इस तरीके से आप cmx ना बना करके cdr ही बनाइए ताकि उसका जो साइज़ है वो कम रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।